आइए सुनते हैं कहानी का अगला भाग। दूसरे दिन सवेरे ही किशन चुपचाप हेमांगिनी के घर पहुंचकर उसके बिस्तर पर पैरों की ओर जाकर बैठ गया। हेमांगिनी ने अपने पैर थोड़े से ऊपर खींच लिए और बड़े प्यार से कहा, किशन, दुकान पर नहीं जाएगा? अब जाऊंगा। देर मत कर भैया, इसी समय चला जा, वरना गालियां देने लगेंगी। किशन का चेहरा एक बार लाल पड़ा और फिर पीला पड़ गया। अच्छा जाता हूँ, कहकर वह उठ खड़ा हुआ। उसने कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन फिर चुप हो गया। हेमांगिनी ने जैसे उसके मन की बात समझ ली। पूछा, क्या मुझसे कुछ कहना चाहता है भैया? किशन ने जमीन की ओर देखते हुए बहुत ही कोमल स्वर से कहा, मझली दीदी, कल से कुछ भी नहीं खाया है। कल से कुछ भी नहीं खाया? क्या कहता है किशन? कुछ देर तक तो हेमांगिनी चुप रही, फिर तुरंत ही उसकी आंखों में आंसू भर आए और धीरे धीरे झरझर करके बहने लगे। उसने उसका हाथ पकड़कर अपनी ओर खींच लिया और अपने पास बैठाकर जब एक एक करके सारी बातें जान ली तो कहा, कल रात को ही यहाँ क्यों नहीं चला आया? किशन चुप बैठा रहा। हेमांगिनी ने आंसू पोंछे और कहा, भाई, तुझे मेरे सिर की सौगंध, आज से मुझे अपनी मरी हुई माँ की जगह ही समझना। कुछ समय बाद ही यह सब बातें कादम्बिनी के कानों तक पहुंच गईं। उसने अपने घर से ही मझली बहू को पुकार कर कहा, क्या मैं अपने भाई को खिला नहीं सकती जो तुमने उसके गले पकड़कर इतनी बातें कही? बातों का ढंग देखकर हेमांगिनी के सारे बदन में आग लग गई, लेकिन क्रोध को छिपा कर बोली, अगर मैंने गले पकड़कर कुछ कहा भी है तो इसमें दोष क्या है? कादम्बिनी ने कहा, अगर मैं तुम्हारे लड़के को बुलाकर उससे इस तरह की बातें कहूँ तो तुम ही बताओ तुम्हारी क्या इज्जत रह जाएगी? अगर तुम उसे इस तरह बढ़ावा दोगी तो मैं उसे नियंत्रण में कैसे रख सकूंगी? अब हेमांगिनी बर्दाश्त नहीं कर सकी। उसने कहा, बहन, पंद्रह सोलह साल तुम्हारे साथ रहकर गृहस्थी चला चुकी हूँ, मैं तुम्हें अच्छी तरह पहचानती हूँ। पहले अपने लड़के को भूखा रखकर उस पर शासन करो, तब दूसरे के लड़के पर करना, तब गले पकड़कर कुछ कहने नहीं आऊंगी। कादम्बिनी ने भड़क कर कहा, मेरे पांचू गोपाल के साथ उसकी तुलना, देवता के साथ बंदर की बराबरी। मझली बहू, मैं सोचती हूँ इसके बाद तुम ना जाने और भी क्या क्या कहती फिरोगी।
मझली बहू ने उत्तर दिया, मैं जानती हूँ कि कौन देवता है और कौन बंदर है, लेकिन जी जी अब मैं कुछ भी नहीं कहूँगी। अगर कहूँगी तो केवल यही कि तुम जैसी निष्ठुर और तुम जैसी बेहया औरत इस संसार में और दूसरी नहीं है। यह कहकर उत्तर की अपेक्षा किए बिना हेमांगिनी ने अपनी खिड़की बंद कर ली। उस दिन शाम को जब घर में मालिकों के लौट आने का समय हुआ, कादम्बिनी ने अपने घर के आंगन में खड़े होकर दासी को निशाना बनाकर ऊंची आवाज में गरसना बरसना शुरू कर दिया। जो रात दिन काम करते हैं वही इसकी व्यवस्था करेंगे। देखती हूँ माँ से बढ़कर मौसी को दर्द है। अपने भाई का दुख दर्द नहीं समझती, समझते हैं पराए। कभी भला नहीं होगा अगर कोई भाई बहन को लड़ाएगा और खड़ा खड़ा तमाशा देखेगा। धर्म भी इसे बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, यह मैं कहे देती हूँ। यह कहकर कादम्बिनी अपने रसोई घर में चली गई। देवरानी जिठानी में इस ढंग की गाली गलौज और कोसा काटी अनेक बार और अनेक तरीके से हो चुकी थी, लेकिन आज वह अस्वस्थ थी, इसलिए बर्दाश्त न कर सकी। उठकर खिड़की के पास आ खड़ी हुई और बोली, जी जी इतना ही कहकर चुप क्यों हो गई? शायद भगवान ने अभी तक तुम्हारी पुकार न सुनी हो। थोड़ी देर और हमारे सर्वनाश की कामना करो। जेठानी घर आए वह सुन ले, तब तक वह भी आ जाए और वह भी सुन ले। अगर इतने में ही तुम थक कर चुप हो जाओगी तो काम कैसे चलेगा? कादम्बिनी तत्काल झपट कर आंगन में आ गई और सिर ऊपर उठाकर चिल्ला उठी, मैंने क्या किसी सत्यानाशी का नाम लिया है? हेमांगिनी ने बड़े संयत स्वर में कहा, भला तुम किसी का नाम क्यों लेने लगी जीजी? नाम लेने का अधिकार तुम्हें है ही नहीं। लेकिन क्या तुम यह समझती हो कि दुनिया में केवल एक तुम ही सयानी और समझदार हो और बाकी सब बेवकूफ हैं? ठोकर मारकर किसका सिर तोड़ रही हो? यह क्या कोई समझता नहीं? अब कादम्बिनी ने अपना वास्तविक स्वरूप धारण कर लिया और खूब मुंह बिचका बिचका कर, हाथ पैर नचा नचा कर कहना शुरू कर दिया, भले ही कोई समझ ले, जिसका दोष होगा उसी को तो बुरा लगेगा। और फिर क्या तुम ही सारी बातें समझती हो, मैं नहीं समझती? जब किशन आया था तो दो चांटे खाकर नहीं करता था, जो कहती थी चुपचाप वही करता था, लेकिन आज दोपहर को किसी ताकत पर जवाब दे गया। जरा पूछ कर देखो इस प्रसन्न की माँ से। और फिर दासी की ओर उंगली से इशारा कर दिया।
प्रसन्न की माँ ने कहा, हाँ मझली बहू, यह तो ठीक है। आज दोपहर को जब इस भात के लिए बिना छोड़कर उठ खड़ा हुआ, तब मालकिन ने कहा, जब इस भात के लिए बिना यमराज के घर जाना पड़ेगा तब इतनी अकड़ किस लिए? इस पर वह कह गया, अपनी मझली बहन के होते हुए मैं किसी से नहीं डरता। कादम्बिनी ने बड़े गर्व से कहा, अब तो मालूम हो गया। बताओ किसके बल पर उसे इतनी अकड़ है? आज मैं तुमसे साफ साफ कह देती हूँ, तुम उसे बार बार मत बुलाया करो। भाई बहन के बीच में तुम मत पड़ो। हेमांगिनी ने फिर कुछ नहीं कहा। एक केचुए ने भी सांप की तरह कुंडली मारकर काटा है, यह सुनकर उसके आश्चर्य की सीमा नहीं रही। वह खिड़की के सामने से हटकर सोचने लगी कि कितने भारी अत्याचारों को सहते रहने के बाद उस मासूम बच्चे के द्वारा यह संभव हुआ होगा। हेमांगिनी का सिर भारी हो गया और ज्वर मालूम होने लगा, इसलिए वह असमय ही पलंग पर बेजान सी पड़ गई। उसके पति कमरे में आए और उसकी ओर ध्यान दिए बिना ही गुस्से में भर कर कहने लगे, आज भाभी के भाई के बारे में क्या झगड़ा करके बैठी हो? किसी के मना करने पर भी सुनोगी नहीं और चाहे जिस अभागे दरिद्र के पीछे कमर बांध कर खड़ी हो जाओगी। मुझसे यह आए दिन का बखेड़ा सहा नहीं जाता है। आज भाभी ने नाहक मुझे दस बातें सुना दी। हेमांगिनी ने थकी थकी आवाज में कहा, तुम्हारी भाभी हक की बात ही कब कहती हैं जो आज ही नाहक दस बातें सुना दी। नहीं, आज तो उन्होंने जो कुछ कहा है ठीक ही कहा है। मैं तो तुम्हारा स्वभाव जानता हूँ। उस बार घर के ग्वाले के बारे में भी ऐसा ही किया था। मोती कुम्हार के भांजे का इतना अच्छा बाग तुम्हारे कारण ही मुट्ठी से निकल गया। उल्टे पुलिस को चुप करने के लिए गांठ से सौ रुपए देने पड़े। क्या तुम अपना भला बुरा भी नहीं समझती? आखिर तुम्हारा स्वभाव कब बदलेगा? हेमांगिनी उठकर बैठ गई और अपने पति के चेहरे की ओर देखकर बोली, मेरा स्वभाव तो मरने पर ही बदलेगा, इससे पहले नहीं। मैं भी माँ हूँ, मेरी गोद में लड़के बच्चे भी हैं और ऊपर भगवान है। इससे अधिक मैं बड़ों को शिकायत करना नहीं चाहती। मेरी तबीयत खराब है, इस समय मुझसे बकझक मत करो, जाओ। यह कहकर वह चादर खींचकर करवट बदल कर लेट गई। विपिन को और अधिक तर्क वितर्क करने का साहस नहीं हुआ, लेकिन मन ही मन अपनी पत्नी और विशेष रूप से गले पड़ी बला अभागे किशन से बहुत ही चिढ़ गए।
दूसरे दिन सवेरे खिड़की खोलते ही हेमांगिनी के कानों में जेठानी के तीखे स्वर की झनकार पड़ी। वह पति से कह रही थी, यह लड़का कल से ही भागा हुआ है, तुमने उसकी बिल्कुल ही खोज खबर नहीं ली है। पति ने उत्तर दिया, चूल्हे में चला जाए, खोज खबर लेने की जरूरत ही क्या है। पत्नी मोहल्ले भर को सुनाती हुई बोली, अब तो निंदा के मारे इस गांव में रहना कठिन हो जाएगा। हमारे यहाँ दुश्मनों की भी कमी नहीं है। अगर कहीं गिर पड़कर मर मरा गया तो कहे देती हूँ, छोटे बड़े सबको जेल खाना जाना पड़ेगा। हेमांगिनी ने सारी बातें समझ ली और खिड़की बंद करके एक लंबी सांस लेकर दूसरे कमरे में चली गई। दोपहर के समय यह रसोई के बरामदे में बैठी खाना खा रही थी कि सामने से चोरों की तरह दबे पांव किशन आ खड़ा हुआ। उसके बाल रूखे थे और मुंह सूखा था। हेमांगिनी ने पूछा, कहाँ भाग गया था रे किशन? भागा तो नहीं था, कल शाम के बाद दुकान पर ही सो गया था। जब नींद खुली तो देखा आधी रात हो गई है। मझली बहन भूख लगी है, जा उसी घर में जाकर खा, कहकर हेमांगिनी खाना खाने लगी। लगभग एक मिनट तक चुपचाप खड़ा रहने के बाद जब किशन जाने लगा तो हेमांगिनी ने उसे बुलाकर बिठाया और रसोई से उसे वहीं जगह करके उस भात परोस देने के लिए कहा। किशन अभी आधा ही खा पाया था कि बाहर से उमा घबराई हुई आई और उसने इशारे से चुपचाप बताया कि बाबूजी आ रहे हैं। लड़की का भाव देखकर माँ को अचंभा हुआ। आते हैं तो इस तरह घबरा क्यों रही है? उमा किशन के पीछे खड़ी थी। उसने उत्तर में किशन की ओर इशारा किया और आंखें मुंह मटकाकर इशारे से बताया कि वह खा जो रहा है। किशन ने कौतूहल से अपनी गर्दन पीछे की ओर मोड़ ली और बड़ी उत्कंठा से उसके शंकित चेहरे के संकेत को देखा। पल भर में उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। उसके मन में कितना डर पैदा हुआ यह तो वही जाने। मझली बहन, जीजा जी आ रहे हैं, उसने कहा और भात की थाली छोड़कर रसोई घर के दरवाजे की आड़ में जाकर खड़ा हो गया। उसकी देखा देखी उमा भी एक ओर भाग गई। मकान मालिक के आ पहुंचने पर जैसा आचरण चोर किया करते हैं, ठीक वही आचरण उन्होंने किया। पहले तो हेमांगिनी ने हैरान होकर एक बार इधर और एक बार उधर देखा और फिर थकी से दीवार के सहारे झुक गई, जैसे लज्जा और अपमान का तीर उसके कलेजे में एक पार से उस पार हो गया।
तभी विपिन आ गए और सामने ही पत्नी को इस तरह बैठी देख पास आकर बेचैनी से पूछने लगे, यह क्या, खाना सामने रखकर इस तरह क्यों बैठी हो? हेमांगिनी ने कोई उत्तर नहीं दिया। विपिन ने और भी उत्सुकता से पूछा, क्या फिर बुखार हो गया है ललित? इसके बाद उसकी नज़र उस थाली पर पड़ी जिसमें आधा भात पड़ा हुआ था। पूछा, इतना भात थाली में छोड़कर कौन उठ गया? हेमांगिनी उठकर बैठ गई और बोली, नहीं, उधर किशन खा रहा था, तुम्हारे डर के मारे किवाड़ की आड़ में छिप गया है। क्यों? सो तुम अच्छी तरह जानते हो, और केवल वही नहीं, तुम्हारे आने की खबर देकर उमा भी भाग गई है। विपिन ने मन ही मन समझ लिया कि पत्नी की बातें टेढ़े रास्ते जा रही हैं, इसलिए उन्होंने सीधे रास्ते पर लाने के लिए हंसते हुए कहा, आखिर वह किस डर से भागी? हेमांगिनी ने कहा, क्या जानूं, शायद माँ का अपमान अपनी आंखों देखने के भय से भाग गई हो। फिर एक ठंडी सांस लेकर बोली, किशन पराया लड़का ठहरा, यह तो छिपेगा ही, लेकिन पेट की लड़की तक यह विश्वास नहीं कर सकी कि माँ को इतना भी अधिकार है कि वह किसी को एक और भात भी खिला सके। विपिन ने समझा कि मामला सचमुच बिगड़ गया है, कहीं आगे बढ़कर उग्र रूप धारण न कर ले, इसलिए उन्होंने इस अभियोग को एक साधारण मजाक में बदलकर आंखें मटकाकर और गर्दन हिलाकर कहा, नहीं, तुम्हें कोई अधिकार नहीं है। कोई भिखमंगा आए तो उसे भीख तक देने का अधिकार नहीं है। अच्छा, इन सब बातों को जाने दो। कल से तुम्हारे सिर में फिर दर्द तो नहीं हुआ? मैं सोचता हूँ कि शहर के डॉक्टर को बुलवा लूँ, और नहीं तो फिर एक बार कलकत्ता। रोग और इलाज का मशवरा यहीं रुक गया। हेमांगिनी ने पूछा, तुमने उमा के सामने किशन को कुछ कहा था? विपिन जैसे आकाश से नीचे आ गिरा। बोले, मैंने कहा? नहीं तो। ओह, याद आ गया, उस दिन शायद कुछ कहा था। भाभी नाराज होती हैं, भैया बिगड़ते हैं, मालूम होता है। उमा वहां खड़ी थी। जानती हो? जानती हूँ, कहकर हेमांगिनी ने बात दबा दी। विपिन के रसोई घर से जाते ही उसने किशन को बुलाकर कहा, किशन, यहाँ चार पैसे ले ले और जाकर दुकान से कुछ चने मुरमुरे खरीद कर खा ले। भूख लगने पर अब मेरे पास मत आना। तेरी मझली बहन की इतनी ताकत नहीं कि वह बाहर के आदमी को एक और भात भी खिला सके। किशन चुपचाप चला गया। अंदर खड़े विपिन ने उसकी ओर देखकर दांत पीस लिए। पाँच छः दिन बाद एक दिन तीसरे पहर विपिन ने झल्लाते हुए चेहरे से घर में कदम रखते ही कहा, आखिर तुमने क्या बखेड़ा शुरू कर रखा है। किशन तुम्हारा कौन है जो उस पराये लड़के के लिए दिन रात अपने आदमियों से झगड़ा किए करती हो? मैंने आज देखा कि भैया तक सख्त नाराज हैं। इससे कुछ देर पहले अपने घर में बैठकर कादम्बिनी ने अपने पति को सुनाकर और मझली बहू को निशाना बनाकर खूब जोर जोर से चिल्लाकर अपशब्दों के जो तीर छोड़े थे उनमें से एक भी निष्फल नहीं गया था। उन सभी तीरों ने हेमांगिनी को छेद डाला था और हर तीर ने अपनी नोक से हेमांगिनी के शरीर में इतना जहर भर दिया था कि उसकी आग उसे बुरी तरह जला रही थी। लेकिन बीच में जेठ जी बैठे थे, इसलिए सब कुछ सहने के सिवा उनसे बचने और उन्हें रोकने का उसे कोई मार्ग नहीं मिल सका था। प्राचीन काल में जिस तरह युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए गाय को सामने खड़ा करके पीछे से राजपूतों की सेना पर बाणों की वर्षा करते थे, कादम्बिनी भी मझली बहू पर आजकल इसी तरह वार किया करती थी। पति की बात से हेमांगिनी भड़क उठी। उसने कहा, कहते क्या हैं, जेठ जी तक नाराज हो गए हैं। इतने बड़े आश्चर्य की बात पर एकदम तो विश्वास नहीं होता। अब बताओ क्या करने से उनका क्रोध शांत हो सकता है। विपिन मन ही मन बहुत नाराज हुए, लेकिन अपनी नाराजगी प्रकट करने का उनका स्वभाव नहीं था, इसलिए उन्होंने मन के भाव मन में ही छिपाकर सहज भाव से कहा, हजार हो फिर भी बड़ों के संबंध में क्या। बात पूरी भी नहीं होने पाई थी कि हेमांगिनी ने कहा, मैं सब जानती हूँ, कोई अनजान बच्ची नहीं हूँ जो बड़ों की मान मर्यादा ने समझती नहीं हूँ, लेकिन मैं इस लड़के को चाहती हूँ, इसलिए वह मुझे उस पर दिखा दिखा कर उस पर दिन रात अत्याचार करती रहती हैं। उसकी आवाज़ कुछ नर्म हो गई, क्योंकि अचानक जेठ के संबंध में ताना मारकर यह कुछ सकपका गई थी, लेकिन उसके शरीर में आग लग रही थी, इसलिए क्रोध पर काबू न पा सकी। विपिन अंदर ही अंदर उन लोगों के पक्ष में थे, क्योंकि एक पराये लड़के के लिए अपने बड़े भाई से बेकार ही झगड़ा करना उन्हें पसंद नहीं था। पत्नी की इस सकपकाहट को देखकर मौका पाकर उन्होंने कुछ जोर देकर कहा, अत्याचार कुछ भी नहीं करते, अपने लड़के को कायदे में रखते हैं, काम धंधा सिखाते हैं। इसमें अगर तुम्हें कष्ट हो तो कैसे काम चलेगा? और फिर वह ठहरे बड़े लोग, जो भी चाहें करें। हेमांगिनी अपने पति की बात सुनकर पहले तो हैरान रह गई, क्योंकि वह इस गृहस्थी को पिछले पंद्रह सोलह वर्षों से चला रही थी, लेकिन इससे पहले उसने अपने पति में भाई के प्रति इतनी भक्ति भावना कभी नहीं देखी थी।
उसके समूचे शरीर में आग सी लग गई। उसने कहा, अगर वह पूज्य हैं, बड़े हैं, तो मैं भी माँ हूँ। अगर बड़े लोग अपना सम्मान आप ही नष्ट कर डालेंगे तो मैं कहाँ से उनकी भरपाई करूँगी। विपिन शायद इसका कुछ उत्तर देना चाहते थे, लेकिन रुक गए, क्योंकि तभी दरवाजे के बाहर किसी ने दुखी आवाज़ में बड़ी विनम्रता से पुकारा, मझली बहन। पति पत्नी ने एक दूसरे की ओर देखा। विपिन कुछ हंसे, लेकिन उस हंसी में स्नेह नहीं था। पत्नी होंठ दबाकर दरवाजे के पास पहुंच गई और चुपचाप किशन के चेहरे की ओर देखने लगी। उसे देखते ही किशन का चेहरा खुशी से चमक उठा। उसके मुंह से पहले ही यही निकला, मझली बहन, तबीयत कैसी है? हेमांगिनी पल भर तो कुछ बोल नहीं सकी। जिसके लिए अभी अभी पति पत्नी में इतना झगड़ा हुआ था, अचानक उसी को सामने पाकर झगड़े का सारा क्रोध उसी के सिर पर बरस पड़ा। हेमांगिनी ने धीरे से लेकिन कठोर स्वर से कहा, क्यों, क्या है? तू रोज यहाँ क्यों आता है? किशन का कलेजा धड़क उठा। हेमांगिनी का यह कठोर स्वर उसे वास्तव में इतना कठोर सुनाई दिया कि उस अभागे बालक को यह समझने में देर नहीं लगी कि हेमांगिनी नाराज है। भय, आश्चर्य और लज्जा से उसका चेहरा काला पड़ गया। उसने धीरे से कहा, देखने आया हूँ। विपिन ने हंसकर कहा, तुम्हें देखने के लिए आया है। इस हंसी ने जैसे मुंह चिढ़ाकर उसने नजरें फेर ली और किशन से बोली, अब तू यहाँ मत आना, जा। अच्छा। किशन ने इतना कहकर अपने चेहरे पर बिखरी कालिमा को हंसी से ढकने का प्रयत्न किया, लेकिन इससे उसका चेहरा और भी स्याह और भद्दा बन गया। वह मुंह नीचा करके चला गया। उस चेहरे की काली छाया अपने चेहरे पर लिए हेमांगिनी ने एक बार पति की ओर देखा और जल्दी से कमरे से निकल गई। चार पांच दिन बीत गए, लेकिन हेमांगिनी का ज्वर कम न हुआ। डॉक्टर पिछले दिन कह गया था कि सीने में सर्दी बैठ गई है। अभी अभी शाम का दिया जला था, तभी ललित अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर कमरे में आकर बोला, माँ, आज दत्त बाबू के यहाँ कठपुतली का नाच होगा, मैं जाकर देखा हूँ। माँ ने कुछ हंसकर कहा, क्यों रे ललित, आज पाँच छः दिन से तेरी माँ बीमार पड़ी है, तू कभी एक बार भी पास आकर नहीं बैठा। ललित लज्जित होकर सिराहने आ बैठा। माँ ने बड़े प्यार से बेटे की पीठ पर हाथ रखकर पूछा, अगर मेरी बीमारी अच्छी ना हो और मैं मर जाऊं तो तू क्या करेगा? खूब रोएगा ना?
हटो, तुम अच्छी हो जाओगी। इतना कहकर ललित ने माँ के सीने पर हाथ रख दिया। माँ बेटे का हाथ अपने हाथ में लेकर चुप हो गई। ज्वर के समय पुत्र के हाथ का यह स्पर्श उसके समूचे बदन को शीतल करने लगा। जी चाहा यह इसी तरह बैठा रहे, लेकिन थोड़ी देर बाद ही ललित जाने के लिए छटपटाने लगा। शायद कठपुतलियों का नाच शुरू हो गया हो। यह सोचते सोचते उसका मन अंदर ही अंदर अस्थिर हो उठा। बेटे के मन की बात समझकर माँ ने मन ही मन हंसते हुए कहा, अच्छा जा, देखा, लेकिन ज़्यादा रात मत करना। नहीं माँ, मैं जल्दी ही आ जाऊंगा। इतना कहकर ललित चला गया, लेकिन दो मिनट बाद ही वह लौट आया और बोला, माँ एक बात कहूँ? माँ ने हंसते हुए कहा, एक रुपया चाहिए ना? उस ताक पर रखे हैं, ले ले, लेकिन एक से ज़्यादा मत लेना। नहीं माँ, रुपया नहीं चाहिए। बताओ, मेरी बात मानोगी? माँ ने आश्चर्य से कहा, रुपया नहीं चाहिए तो फिर क्या बात है? ललित खिसक कर माँ के और भी पास पहुंच गया और बोला, जरा किशन को आने दोगी? कमरे में नहीं आएंगे, दरवाजे के पास ही एक बार तुम्हें देखकर चले जाएंगे। वह कल भी बाहर आकर बैठे थे, आज भी बैठे हुए हैं। हेमांगिनी हड़बड़ा कर उठ बैठी और बोली, जा जा ललित, अभी बुला ला। हाय हाय, बेचारा बाहर बैठा है और तुम लोगों ने मुझे बताया भी नहीं। डर के मारे अंदर आना नहीं चाहते। इतना कहकर ललित चला गया। एक ही मिनट के बाद किशन कमरे में आया और जमीन की ओर सर झुकाकर दीवार के सहारे खड़ा हो गया। हेमांगिनी ने कहा, आ भैया आ। किशन उसी तरह चुपचाप खड़ा रहा। तब हेमांगिनी ने खुद ही उठकर उसका हाथ पकड़ा और बिछौने पर बैठा लिया। फिर उसकी पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, हाँ रे किशन, उस दिन बकझक की थी, इसलिए शायद तू अपनी मझली बहन को भूल गया। सहसा किशन फूट फूट कर रोने लगा। हेमांगिनी को कुछ आश्चर्य हुआ, क्योंकि आज तक किशन को किसी ने रोते हुए नहीं देखा था। अनेक दुख और यातनाएं मिलने पर भी वह चुपचाप सिर झुका लेता है, कभी किसी के सामने रोता नहीं है। उसके स्वभाव से हेमांगिनी परिचित थी, इसलिए आश्चर्य से बोली, छी, रोना किस लिए? राजा बेटे कहीं आंसू बहाया करते हैं? उत्तर में किशन ने धोती के छोर को मुंह में भरकर यथाशक्ति रुलाई को रोकने की कोशिश करते हुए कहा, डॉक्टर ने कहा है कि कलेजे में सर्दी बैठ गई है।
हेमांगिनी हंसते हुए बोली, बस इसलिए? राम राम, तू भी कैसा लड़का है। इतना कहते ही हेमांगिनी की आंखों से टप टप दो बूंद आंसू टपक पड़े। उन्हें बाएं हाथ से पोंछकर उसके माथे पर हाथ रखते हुए कहा, सर्दी बैठ गई है। डॉक्टर ने भले यह कहा हो, अगर मैं मर जाऊं तो तू और ललित दोनों मिलकर मुझे गंगा जी तो पहुंचा आओगे। क्यों पहुंचा आओगे ना? उसी समय मझली बहू, आज कैसी तबीयत है, कहती हुई कादम्बिनी आकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। थोड़ी देर तक तो वह किशन की ओर घूर कर देखती रही, फिर बोली, लो यह तो यहाँ बैठा है और यह क्या मझली बहू के सामने रोकर दुलार हो रहा है। यह ढोंगी कितने छल छंद जानता है। बहुत थक जाने के कारण हेमांगिनी अभी अभी तकिए के सहारे लेटी थी, लेकिन तत्काल तीर की तरह सीधी होकर उठ बैठी और बोली, जीजी मुझे आज छः सात दिन से बुखार आ रहा है, तुम्हारे पैर पड़ती हूँ, इस समय तुम चली जाओ। कादम्बिनी पहले तो कुछ सकपकाई, लेकिन तुरंत ही अपने आप को संभाल कर बोली, मझली बहू तुमसे तो कुछ नहीं कहा, अपने भाई को डांट रही हूँ, इस पर तुम काटने को क्यों दौड़ रही हो? हेमांगिनी ने कहा, तुम्हारी डांट डपट तो रात दिन चलती ही रहती है, उसे घर जाकर करना, यहाँ मेरे सामने करने की ज़रूरत नहीं है और ना मैं करने दूंगी। क्यों, क्या तुम घर से निकाल दोगी? हेमांगिनी ने हाथ जोड़कर कहा, जी जी मेरी तबीयत खराब है, मैं तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, या तो चुप रहो या चली जाओ। कादम्बिनी बोली, अपने भाई से भी कुछ नहीं कह सकती? हेमांगिनी ने उत्तर दिया, अपने घर जाकर कहना। हाँ, सो तो अच्छी तरह कहूँगी, मेरे नाम खूब लगाई बुझाई की जाती है, वह सब मैं आज निकाल दूंगी। बदजात झूठा कहीं का। मैंने कहा था कि गाय के गले में बांधने की रस्सी नहीं है किशन, जरा जाकर दो अटिया पाट काट लो। तो बोला, बहन तुम्हारे पैरों पड़ता हूँ, जरा कठपुतली का नाच देखाऊं। यही ना कठपुतली का नाच देखा जा रहा है। यह कहकर कादम्बिनी छम छम पैर पटकती हुई वहां से चली गई। हेमांगिनी कुछ देर तक काठ की तरह बैठी रही, फिर लेट कर बोली, किशन तू कठपुतली का नाच देखने क्यों नहीं गया? चला गया होता तो वह सब बातें ना सुननी पड़ती। जब वह लोग तुझे नहीं आने देते तब भैया हमारे यहाँ तू मत आया कर। किशन बिना कुछ कहे सुने चुपचाप चला गया, लेकिन थोड़ी देर बाद ही लौट आया और बोला, बहन हमारे गांव की विशाल देवी की बहुत ही जागती कला है, पूजा देने से सारे रोग शोक दूर हो जाते हैं। मझली बहन दे दो ना उनकी पूजा।
अभी अभी बेकार ही झगड़ा हो जाने के कारण हेमांगिनी का मन बहुत झल्ला उठा था। लड़ाई झगड़ा होता ही रहता है, लेकिन ऐसा बढ़िया बहाना मिल जाने पर इस अभागे की क्या दुर्दशा होती होगी, यह सोचकर उसकी छाती दुख, क्रोध और बेबसी से जल उठी थी। किशन जब फिर लौटकर आया तो हेमांगिनी उठकर बैठ गई। उसे अपने पास बैठाकर उसकी पीठ पर हाथ फेरती हुई रो पड़ी। फिर आंसू पोंछ कर बोली, अच्छी हो जाऊंगी तब तुझे बुलाकर पूजा देने के लिए भेज दूंगी, अकेले जा तो सकेगा ना? किशन प्रसन्नता से आंखें फाड़कर बोला, बड़े मजे से अकेले चला जाऊंगा मझली बहन, तुम आज ही मुझे एक रुपया देकर भेज दो ना, मैं कल सवेरे ही पूजा देकर तुम्हें प्रसाद ला दूंगा, उसे खाते ही तुम्हारे रोग दूर हो जाएंगे, मुझे आज ही भेज दो ना मझली बहन। हेमांगिनी ने देखा कि अब उससे ठहरा नहीं जा रहा, बोली, लेकिन कल लौटने पर यह लोग तुझे बहुत मारेंगे। मारपीट का नाम सुनकर पहले तो किशन कुछ सहम उठा, लेकिन फिर खुश होकर बोला, भले ही मारें, तुम्हारा रोग तो दूर हो जाएगा। हेमांगिनी की आंखों से फिर आंसू बहने लगे। उसने कहा, क्यों रे किशन, मैं तो तेरी कोई भी नहीं हूँ, फिर मेरे लिए तुझे इतनी चिंता क्यों है? भला इस प्रश्न का उत्तर किशन कहाँ से खोज पाता। वह कैसे समझाए कि उसका दुखी और पीड़ित मन रात दिन रो रो कर अपनी माँ को खोजता फिरता है। थोड़ी देर तक हेमांगिनी की ओर देखकर बोला, तुम्हारा रोग जो दूर नहीं होता मझली बहन, छाती में सर्दी बैठ गई है। हेमांगिनी हंस पड़ी, मेरी छाती में सर्दी बैठ गई है तो इससे तुझे क्या, तुझे इतनी चिंता क्यों है? किशन ने हैरानी से कहा, मुझे चिंता न होगी मझली बहन, छाती में सर्दी बैठ जाना बहुत ही खराब है, अगर बीमारी बढ़ जाए तो तो फिर तुझे बुलवा लूंगी, लेकिन बिना बुलाए मत आना भैया। क्यों मझली बहन? हेमांगिनी ने सिर हिलाकर दृढ़ता से कहा, नहीं, अब मैं तुझे यहाँ नहीं आने दूंगी, बिना बुलाए अगर तू आएगा तो मैं बहुत नाराज होऊंगी। किशन ने उसके मुंह की ओर देखकर डरते हुए पूछा, अच्छा तो बताओ कल सवेरे कब बुलाओगी? क्या कल सवेरे तुझे फिर आना चाहिए? किशन ने विवश होकर कहा, अच्छा सवेरे ना सही, दोपहर को आ जाऊंगा, ठीक है मझली बहन? उस समय उसकी आंखों में और चेहरे पर ऐसी आकुल प्रार्थना फूट पड़ी कि हेमांगिनी को मन ही मन बहुत दुख हुआ, लेकिन अब बिना कठोर हुए काम नहीं चल सकता। सभी ने मिलकर इस मासूम और एकदम असहाय बालक को जो यातनाएं देनी आरंभ की हैं, उसे किसी भी तरह और बढ़ा देने से काम नहीं चल सकता। शायद वह उसे सह सकता है। मझली बहन के पास आने जाने का दंड कितना ही भारी क्यों न हो, उसे सह लेने से तो शायद वह पीछे नहीं हटेगा। लेकिन हेमांगिनी इसे कैसे सह पाएगी? हेमांगिनी की आंखों से आंसू बहने लगे। मुंह फेर कर रूखे स्वर में बोली, मुझे तंग ना कर किशन, यहाँ से चला जा। जब बुलाऊं तब आना। इस तरह जब जी चाहे आकर मुझे तंग मत करना। नहीं, तंग तो मैं नहीं करता। इतना कहकर अपना भयभीत और लज्जित मुख नीचा करके जल्दी से चला गया। हेमांगिनी की आंखों से झरने की तरह आंसू झरने लगे। उसे स्पष्ट दिखाई देने लगा कि वह अनाथ और बेसहारा बालक अपनी माँ को गंवाकर मुझे अपनी माँ समझने लगा है। मेरे आंचल का थोड़ा सा भाग अपने माथे पर खींच लेने के लिए कंगाल की तरह जाने क्या क्या करता फिरता है। हेमांगिनी ने आंसू पोंछकर मन ही मन, किशन तू यहाँ से इतना उदास और दुखी होकर चला गया भाई, लेकिन तेरी मझली बहन तो तुझसे भी बढ़कर बेबस है। उसमें इतनी भी सामर्थ्य नहीं है कि तुझे जबरदस्ती खींचकर कलेजे से लगा ले। उमा ने आकर कहा, माँ कल किशन मामा तगाहे को ना जाकर तुम्हारे पास आ बैठे थे, इसलिए उन्हें ताऊ जी ने इतना मारा कि नाक से। हेमांगिनी ने धमका कर कहा, अच्छा अच्छा हो गया, रहने दे, तू भाग जा यहाँ से। अचानक झिड़की खाकर उमा चौंक पड़ी। वह चुपचाप जाने लगी तो माँ ने पुकार कर कहा, अरे सुन तो, क्या नाक से बहुत खून निकला है? नहीं, बहुत सा नहीं, थोड़ा सा, उमा लौट कर बोली। दरवाजे के पास पहुंचते ही उमा बोली उठी, माँ किशन मामा तो यहाँ ही खड़े हैं। किशन ने यह बात सुन ली। इसे बुलावा समझकर शर्मीली हंसी के साथ बोले, मझली बहन कैसा जी है? दुख, अभिमान और छोर से हेमांगिनी पागलों की तरह चीख उठी, यहाँ क्या करने आया है? जा, जल्दी जा यहाँ से, कहती हूँ दूर हो जा। किशन मूर्ख की तरह आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा। हेमांगिनी ने और भी चिल्लाकर कहा, कमबख्त फिर भी खड़ा है, गया नहीं? जाता हूँ, किशन ने सिर झुकाकर कहा और चला गया। उसके जाने के बाद हेमांगिनी बेजान से बिछौने के एक किनारे पड़ गई और बड़बड़ाते हुए कहने लगी, कमबख्त से सौ बार कह दिया कि मेरे पास मत आया कर, फिर भी वह मझली बहन उमा जाकर सिब्बू से कह दे कि अब उसे घर के अंदर ना आने दिया करे।
उमा चुपचाप बाहर चली गई। रात हेमांगिनी ने अपने पति को बुलाकर रूंधे गले से कहा, आज तक तो मैंने तुमसे कभी कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज इस बीमारी के समय एक भिक्षा मांगती हूँ, दोगे? विपिन ने संदिग्ध स्वर में कहा, क्या चाहती हो? किशन को मुझे दे दो, वह बेचारा बहुत दुखी है, उसके माँ बाप नहीं है, वह लोग उसे मार डालते हैं, यह मुझसे देखा नहीं जाता। विपिन ने कुछ मुस्कुरा कर कहा, तो आंखें मूंद लो, बस सारा झगड़ा मिट जाएगा। पति का यह क्रूर मजाक हेमांगिनी के कलेजे में तीर की तरह बिंध गया और किसी हालत में तो वह इसे सह लेती, लेकिन आज मारे दुख के उसके प्राण निकलने लगे थे, इसलिए उसने सह लिया और हाथ जोड़कर बोली, तुम्हारी सौगंध खा कर कहती हूँ, उसे मैं अपने पेट के बेटे की तरह चाहती हूँ, मुझे दे दो, उसे पाल कर बड़ा करूँगी, खिलाऊंगी, पहनाऊंगी। इसके बाद तुम लोगों की जो इच्छा हो करना, जब वह सयाना हो जाएगा तब मैं कुछ नहीं कहूँगी। विपिन ने कुछ नर्म होकर कहा, यह क्या कोई मेरी दुकान का धान या चावल है जो मैं लाकर दे दूंगा? दूसरे का भाई है, दूसरे के घर आया है, तुम बीच में पड़कर इतना दर्द क्यों महसूस करती हो? हेमांगिनी रो पड़ी। थोड़ी देर बाद उसने आंसू पोंछते हुए कहा, अगर तुम चाहो तो जेठ जी और जेठानी जी से कहकर मजे से ला सकते हो, मैं तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, उसे ला दो। विपिन ने कहा, अच्छा मान लो ऐसा हो जाए तो हम कहाँ के इतने बड़े आदमी हैं जो उसका पालन पोषण कर पाएंगे। हेमांगिनी बोली, पहले तो तुमने मेरी किसी भी इच्छा को नहीं ठुकराया, फिर अब मैंने कौन सा अपराध किया है जो तुम ऐसा कह रहे हो? मेरे प्राण निकले जा रहे हैं और तुम मेरी इतनी मामूली सी बात नहीं मान रहे। वह अभागा है तो क्या तुम सब मिलकर उसे मार ही डालोगे? मैं उसे अपने यहाँ आने को कहूँगी, देखती हूँ वह लोग क्या कहते हैं। विपिन ने अप्रसन्नता से कहा, मैं उसे खिला पिला नहीं सकूंगा। मैं खिला पिला सकूंगी। क्या मैं कल ही उसे बुलाकर अपने पास रखूंगी। अगर जिठानी उसे जबरदस्ती रोकेंगी तो मैं उसे थाने में दरोगा के पास भेज दूंगी। पत्नी की बात सुनकर विपिन क्रोध और अभिमान से क्षण भर के लिए हक्का बक्का रह गए। फिर बोले, अच्छा देखा जाएगा, और यह कहकर चले गए। दूसरे दिन सुबह से ही वर्षा होने लगी। हेमांगिनी अपने कमरे की खिड़की खोलकर आकाश की ओर देख रही थी। सहसा उसे पांचू गोपाल की ऊंची आवाज़ सुनाई दी। वह चिल्लाकर कह रहा था, माँ अपने गुनी भाई को देखो, पानी में भीगते हुए हाजिर हो गए हैं।
झाड़ू कहाँ है रे, मैं आती हूँ, कहती हुई और हुंकार करती हुई कादम्बिनी जल्दी से बाहर निकली और सिर पर अंगोछा डालकर सदर दरवाजे पर पहुंच गई। हेमांगिनी की छाती कांप उठी। उसने ललित को बुलाकर कहा, जा तो बेटा उस मकान में और देख तेरे किशन मामा कहाँ से आए हैं। ललित दौड़ा हुआ गया और थोड़ी देर बाद ही लौट कर बोला, पांचू भैया ने उन्हें उकड़ू बैठा रखा है और उनके सिर पर दो ईंटें रखी हुई हैं। हेमांगिनी ने सूखे मुंह से पूछा, उसने क्या किया था? ललित ने कहा, कल दोपहर को उन्हें ग्वालों के यहाँ तगादे के लिए भेजा था। वहां से तीन रुपए वसूल करके भाग गए और तीनों रुपए खर्च करके अब आए हैं। हेमांगिनी को इस बात पर विश्वास नहीं हुआ। उसने पूछा, किसने कहा है कि उसने रुपए वसूल किए थे? लक्ष्मण खुद ही आकर कह गया है। यह कहकर ललित पढ़ने चला गया। तीन घंटे तक कोई शोर नहीं सुनाई दिया। दस बजे के लगभग रसोई दारिन खाना दे गई। हेमांगिनी उठना ही चाहती थी कि तभी उसके कमरे के बाहर कुरुक्षेत्र का दृश्य उपस्थित हो गया। बड़ी बहू के पीछे पीछे पांचू गोपाल किशन का कान पकड़कर घसीटता हुआ ला रहा था। साथ में विपिन के बड़े भाई भी हैं। विपिन को बुलाने के लिए आदमी दुकान पर भेजा गया है। हेमांगिनी ने घबराकर सिर ढक लिया और उठकर कमरे में एक किनारे खड़ी हो गई। आते ही जेठ जी ने चीख चीख कर कहना आरंभ कर दिया, मंझली बहू, देखता हूँ कि तुम्हारे कारण हम लोग इस मकान में नहीं रह सकेंगे। विपिन से कह दो कि हमारे मकान की कीमत दे दे, जिससे हम लोग कहीं और जाकर रहें। हेमांगिनी आश्चर्य से हतबुद्धि से चुपचाप खड़ी रही। तब बड़ी बहू ने युद्ध संचालन अपने हाथ में लिया और दरवाजे के ठीक सामने आकर खूब हाथ मुंह नचा नचा कर कहने लगी, मझली बहू, मैं तुम्हारी जेठानी हूँ। तुम मुझे कुत्ते और गीदड़ की तरह समझती हो, सो अच्छा ही करती हो, लेकिन मैंने तुमसे हजार बार कहा है कि झूठ मूठ का दिखावटी प्रेम दिखाकर मेरे भाई को चौपट मत करो। क्यों, जो कहा था आखिर वही हुआ ना। दो दिन का दुलार आसान है, लेकिन हमेशा को बोझ तो तुम उठाने से रही, वह तो हमें ही उठाना पड़ेगा। हेमांगिनी ने सिर्फ यही समझा कि इन कड़वे बोलों से उस पर आक्रमण किया जा रहा है। उसने बहुत ही कोमल स्वर से में पूछा, आखिर हुआ क्या? कादम्बिनी ने और भी अधिक हाथ मुंह मटका कर कहा, बहुत अच्छा हुआ, बहुत बढ़िया हुआ है। तुम्हारी सीख मिलने से वसूल किए हुए रुपए चुराना सीख गया है और दो तीन दिन अपने पास बुलाकर सिखाओ पढ़ाओ तो संदूक का ताला तोड़ना और सेंध लगाना भी सीख जाएगा।
एक तो हेमांगिनी बीमार थी, उस पर यह निंदनीय, घृणित और मिथ्या अभियोग सुनकर वह अपना ज्ञान खो बैठी। आज तक उसने जेठ के सामने मुंह नहीं खोला था, लेकिन आज उससे नहीं रहा गया। बड़े कोमल स्वर में बोली, क्या मैंने ही उसे चोरी करना और डाका डालना सिखाया है जीजी? कादम्बिनी बोली, मैं कैसे जानूं कि तुमने सिखाया है या नहीं, लेकिन पहले तो उसका यह स्वभाव था नहीं, फिर आखिर तुम लोगों से छिप छिप कर इसकी बातें क्या होती हैं? उसे इतना बढ़ावा क्यों दिया जाता है? थोड़ी देर के लिए हेमांगिनी हक्का बक्का सी रह गई। यह बात उसके दिमाग में नहीं बैठ सकी कि कोई मनुष्य कभी किसी दूसरे मनुष्य पर इस प्रकार का आघात करके उसे इस तरह अपमानित कर सकता है। लेकिन यह दशा कुछ पल तक ही रही। दूसरे ही पल वह चोट खाई सिंघनी के समान बाहर निकल आई। उसकी आंखें अंगारों की तरह जल रही थी। जेठ को सामने देख सिर पर कपड़ा तो थोड़ा सा आगे खींच लिया, लेकिन अपने क्रोध पर काबू नहीं रख पाई। उसने जेठानी को संबोधित करते हुए मीठे लेकिन अत्यंत कठोर स्वर में कहा, तुम इतनी बड़ी चमारिन हो कि तुम्हारे साथ बात करने में भी मुझे घृणा होती है। तुम इतनी बेशर्म हो कि इस लड़के को अपना भाई भी कहती हो। अगर आदमी एक जानवर पालता है तो उसे भी भर पेट खाना खाने को देता है, लेकिन इस अभागे से तो सभी तरह के छोटे से छोटे काम लेकर भी तुमने इसे कभी भर पेट खाने को नहीं दिया। अगर मैं ना होती तो अब तक वह भूखों मर गया होता। यह केवल पेट की आग के कारण मेरे पास दौड़ा आता है, प्यार दुलार पाने के लिए नहीं। कादम्बिनी ने कहा, हम लोग खाने को नहीं देते, खाली काम लेते हैं और तुमने उसे खिला पिलाकर बचा रखा है। मैं बिल्कुल ठीक कहती हूँ, आज तक तुमने कभी उसे दोनों समय भर पेट खाना नहीं दिया, सिर्फ मार पीट की है और जहाँ तक काम करा सकती हो काम कराती हो। तुम लोगों के डर से मैंने इसे हजार बार आने को मना किया है, लेकिन जब भूख बर्दाश्त नहीं होती तब सिर्फ इसलिए भागा चला आता है कि यहाँ उसे भर पेट खाना मिल जाता है। चोरी डकैती की सलाह लेने नहीं आता। लेकिन तुम लोग इतने ईर्ष्यालु हो कि अपनी आंखों से यह भी नहीं देख सकते। अब की बार जेठ ने उत्तर दिया। उन्होंने किशन को सामने खींच उसकी धोती की छोर से केले के पत्ते का एक दोना निकाला और क्रुद्ध होकर बोले, हम ईर्ष्या करने वाले लोग उसे अच्छी तरह से क्यों नहीं देख सकते? यह तुम अपनी आंखों से ही देख लो। मझली बहू, तुम्हारे सिखाने का ही यही नतीजा है कि यह सारे रुपए चुराकर तुम्हारे हित के लिए जाने किस देवी की पूजा में देकर प्रसाद लाया है, यह लो। इतना कहकर उन्होंने उस दोने में से दो संदेश, कुछ फूल और बेल पत्र आदि निकाल कर दिखा दिए। कादम्बिनी की आंखें कपाल पर चढ़ गईं। उसने कहा, अरे मयारी, कैसा चुप्पा शैतान है, कैसा धूर्त और मक्कार है। ठीक है मझली बहू, अब तुम ही बताओ कि इसने चोरी क्यों की? क्या मेरे हित के लिए? क्रोध के मारे हेमांगिनी अपना आपा खो बैठी। एक तो उसका अस्वस्थ शरीर, उस पर यह झूठा इल्जाम। उसने जल्दी से आगे बढ़कर किशन को दोनों गालों पर जोर जोर से दो तमाचे जड़ दिए और कहा, हरामजादे चोर, मैंने तुझे चोरी करना सिखाया है? कितनी बार तुझे मना किया कि मेरे घर मत आया कर, कितनी बार तुझे भगा दिया। अब मुझे लग रहा है कि तू चोरी करने के इरादे से ही जब तब मेरे यहाँ आकर झांका करता था। अब तक घर के सारे लोग इकट्ठे हो चुके थे। सिब्बू ने कहा, माँ, मैंने अपनी आंखों से देखा है, परसों या रात यह तुम्हारे कमरे के सामने अंधेरे में खड़ा था, मुझे देखते ही भाग गया था। अगर मैं ना आता तो ज़रूर तुम्हारे कमरे में घुसकर चोरी करता। पांचू गोपाल ने कहा, यह जानता है कि चाची की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए शाम को ही सो जाती हैं। यह क्या कम चालाक है? किशन के साथ मझली बहू के आज के इस व्यवहार से कादम्बिनी को जितनी प्रसन्नता हुई पिछले सोलह वर्षों में कभी नहीं हुई थी। अत्यधिक प्रसन्न होकर बोली, अब कैसा भीगी बिल्ली की तरह खड़ा है। मझली बहू, भला मैं कैसे जानती कि तुमने इसे अपने घर आने से मना कर दिया है। यह तो सबसे कहता फिरता है कि मझली बहू मुझे माँ से भी बढ़कर चाहती हैं। इसके बाद उसने दोनों सहित प्रसाद उठाकर दूर फेंकते हुए कहा, तीन रुपए चुरा कर ना जाने कहाँ से दो चार फूल पत्तियां उठा लाया है, हरामजादा चोर। घर ले जाकर कादम्बिनी के पति ने चोर को सजा देना शुरू कर दिया। उसे बड़ी बेरहमी से मारने लगे, लेकिन ना तो उसने मुंह से कुछ कहा ना रोया। जब इधर मारते तो उधर मुंह फेर लेता। अत्यधिक बोझ से भरी गाड़ी में जुता हुआ बैल कीचड़ में फंस जाने पर जिस तरह मार खाता है, उसी तरह किशन भी चुपचाप मार खाता रहा। यहाँ तक कि कादम्बिनी तक ने इस बात को स्वीकार कर लिया कि उसने मार खाना खूब अच्छी तरह से सीखा है। लेकिन भगवान जानते हैं कि यहाँ आने से पहले उस सीधे साधे लड़के पर किसी ने कभी हाथ तक नहीं उठाया था। हेमांगिनी अपने कमरे की सभी खिड़कियों को बंद कर काठ की मूर्ति की तरह चुपचाप बैठी है। उमा मार देखने गई थी। उसने लौट कर कहा, ताई जी कहती हैं कि किशन मामा बड़ा डाकू बनेगा, उसके गांव में ना जाने कौन देवी है।
उमा! अपनी माँ की रुंधी और फटी हुई आवाज़ सुनकर उमा चौंक पड़ी। उसने पास आकर डरते डरते पूछा, क्या है माँ? क्यों री, क्या अब भी उसे सब मिलकर मार रहे हैं? इतना कहकर हेमांगिनी जमीन पर मुंह के बल लोट गई और रोने लगी। उसे रोता देख उमा भी रोने लगी। फिर माँ के पास बैठकर उसके आंसू पोंछती हुई बोली, प्रसन्न की माँ किशन को खींचकर बाहर ले गई हैं। हेमांगिनी ने और कुछ और नहीं कहा। वह चुपचाप उस जगह पड़ी रही। दोपहर को दो तीन बजे के लगभग उसे सर्दी लगकर बहुत जोरों का बुखार चढ़ गया। आज कोई दिनों के बाद वह पथ्य लेटने बैठी थी। वह पथ्य अब भी एक ओर पड़ा सूख रहा था। शाम के बाद विपिन उस मकान से अपनी भाभी से सारा हाल सुनकर क्रोध से झल्लाते हुए अपने कमरे में जा रहे थे कि उमा ने पास आकर धीरे से कहा, माँ तो बुखार में बेहोश पड़ी है। विपिन ने चौंक कर पूछा, यह क्या हुआ? इधर तीन चार दिन से तो बुखार था ही नहीं। विपिन मन ही मन अपनी पत्नी को बहुत चाहते हैं। कितना चाहते हैं यह तो चार पांच वर्ष पहले ही अपने भाई और भाभी से अलग होते समय मालूम हो गया था। वह घबराए हुए कमरे में पहुंचे। देखा अभी तक हेमांगिनी जमीन पर पड़ी है। उन्होंने घबराकर पलंग पर लिटाने के लिए जैसे ही उसके शरीर पर हाथ लगाया, उसने आंखें खोल दी। थोड़ी देर तक विपिन के चेहरे की ओर देखकर अचानक उसने उनके दोनों पैर पकड़ लिए और रोते हुए बोली, किशन को आश्रय दे दो, नहीं तो बुखार नहीं छूटेगा। दुर्गा मैया मुझे किसी भी तरह क्षमा नहीं करेंगी। विपिन अपने पैर छुड़ाकर उसके पास बैठ गए और सिर पर हाथ फेरते हुए तसल्ली देने लगे। हेमांगिनी ने पूछा, दोगे आश्रय? विपिन ने उसकी आंसू भरी आंखें पोंछते हुए कहा, तुम जो चाहोगी वही होगा, तुम अच्छी हो जाओ। हेमांगिनी बिना कुछ कहे बिछौने पर जा लेटी। रात को बुखार उतर गया। दूसरे दिन विपिन ने उठकर देखा, बुखार नहीं है। वह बहुत प्रसन्न हुए। नहा धोकर और जलपान करके जब वह दुकान पर जाने लगे तो हेमांगिनी ने उसके पास आकर कहा, मार पड़ने से किशन को बहुत तेज बुखार आ गया है, उसे मैं यहाँ ले आती हूँ। विपिन ने झल्ला कर कहा, नहीं, उसे यहाँ लाने की ज़रूरत है, जहाँ है वहीं रहने दो। हेमांगिनी सन्नाटे में खड़ी रह गई। फिर बोली, कल रात तो तुमने वचन दिया था कि आश्रय दोगे। विपिन ने उपेक्षा से सिर हिलाकर कहा, वह अपना कौन है जो उसे घर लेकर पालन पोषण करोगी? तुम भी खूब हो। कल रात को अपनी पत्नी को अत्यंत बीमार देखकर जो स्वीकार किया था, आज सवेरे उसे स्वस्थ देखकर उन्होंने इनकार कर दिया। छाता बगल में दबाकर उठते हुए बोले, पागलपन मत करो, भैया और भाभी दोनों चिढ़ जाएंगे।
हेमांगिनी ने शांत और दृढ़ स्वर में कहा, वह लोग चिढ़कर क्या उसका खून कर डालेंगे? क्या मैं उसे लाऊंगी तो दुनिया में कोई उसे रोक सकेगा? मेरे दो बच्चे हैं, कल से तीन हो गए हैं। मैं किशन की माँ हूँ। अच्छा, देखा जाएगा, कहकर विपिन जाने लगे तो हेमांगिनी सामने आकर खड़ी हो गई और बोली, क्या उसे इस घर में नहीं लाने दोगे? हटो हटो, कैसा पागलपन करती हो, विपिन ने कहा और लाल आंखें दिखाकर चले गए। हेमांगिनी ने पुकार कर सिब्बू से कहा, सिब्बू जा तो एक बैलगाड़ी ले आ, मैं अपने मैके जाऊंगी। विपिन यह सुनकर मन ही मन हंस पड़े और बोले, डर दिखाया जा रहा है। फिर वह दुकान पर चले गए। किशन चंडी मंडप के पास एक ओर फटी चटाई पर बुखार में शरीर की पीड़ा और शायद हृदय की पीड़ा के कारण बेहोश सा पड़ा हुआ था। हेमांगिनी ने पुकारा, किशन। किशन इस तरह उठकर खड़ा हो गया जैसे पहले से ही तैयार था। क्या मझली बहन, उसने कहा और इसके साथ ही सलज्ज हंसी से उसका चेहरा चमक उठा, जैसे उसके शरीर में कोई रोग या पीड़ा है ही नहीं। वह बड़ी फुर्ती से खड़ा हो गया और अपने दुपट्टे के छोर से फटी हुई चटाई को झाड़ते हुए बोला, बैठो। हेमांगिनी ने हाथ पकड़कर उसे कलेजे से लगा लिया और फिर बोली, नहीं भैया, मैं बैठूंगी नहीं, तू मेरे साथ चल। आज तुझे मेरे साथ चलकर मुझे मैके पहुंचाना आना होगा। चलो, कहकर किशन ने अपनी टूटी हुई छड़ी बगल में दबा ली और फटा हुआ अंगोछा कंधे पर डाल लिया। हेमांगिनी के घर के सामने बैलगाड़ी खड़ी थी। किशन को साथ लेकर हेमांगिनी बैलगाड़ी में जा बैठी। बैलगाड़ी जब गांव से बाहर निकल गई तब पीछे से पुकार और चिल्लाहट सुनकर गाड़ीवान ने उसे रोक लिया। पसीने से लथपथ और लाल मुंह किए हुए विपिन पहुंच गए और डरते डरते पूछने लगे, कहाँ जा रही हो? हेमांगिनी ने किशन की ओर इशारा करके कहा, इसे गांव ले जा रही हूँ। लौटोगी कब तक? हेमांगिनी ने गंभीर और दृढ़ स्वर में उत्तर दिया, जब भगवान लौटाएंगे तभी लौटूंगी। क्या मतलब? हेमांगिनी ने किशन की ओर हाथ उठाकर कहा, इसे जब कहीं आश्रय मिल जाएगा तभी ना अकेली लौटकर आ सकूंगी, नहीं तो इसे लेकर ही रहना पड़ेगा। विपिन को याद आ गया कि उस दिन भी उन्होंने अपनी पत्नी के मुख पर यही भाव देखा था और ऐसे ही आवाज़ सुनी थी, जिस दिन मोती कुम्हार के निस्सहाय भांजे के बाग को बचाने के लिए वह अकेली ही सब लोगों के मुकाबले में खड़ी हो गई थी। उन्हें यह भी याद हो आया कि वह मझली बहू नहीं है जिसे आंखें दिखाकर किसी काम से रोका जा सके। विपिन ने नरमी से कहा, अच्छा अब क्षमा कर दो और घर चलो। हेमांगिनी ने हाथ जोड़कर कहा, नहीं, तुम मुझे क्षमा कर दो, मैं काम पूरा किए बिना किसी भी तरह घर लौट नहीं सकूंगी।
विपिन एक क्षण अपनी पत्नी के शांत लेकिन दृढ़ चेहरे की ओर देखते रहे। फिर सहसा उन्होंने झुककर किशन का सा दायां हाथ पकड़कर कहा, किशन, अपनी मझली बहन को घर लौटा ले चल भाई। मैं सौगंध खाता हूँ कि जब तक मैं जीवित रहूँगा तब तक दोनों भाई बहन को कोई भी अलग ना कर सकेगा। चल भाई, अपनी मझली बहन को घर ले चल। आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी और आपके दिल को छू गई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आई है तो एक लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें और हाँ, नीचे कमेंट करना ना भूलें, इससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ। तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।